Welcome back to channel D student. ये जो सीरीज है इसका ये दूसरा वीडियो है, कल से ये शुरू किया गया था। कल पहला हमने बताया आपको और आज दूसरा है। आइए देखते हैं इसमें airforce और navy के लिए gk के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं। यहाँ से आपके लिए पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चन में लिखा गया है कि एलोरा में प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण निम्न में से किस शासक ने किया था। ऑप्शन कुछ इस प्रकार से आपके सामने हैं और ऑप्शन नंबर डी सही होगा, राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने। देखिए, कृष्ण प्रथम ने ही एलोरा में प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण करवाया था। असहयोग आंदोलन निम्नलिखित में से किस वर्ष में शुरू किया गया था? तो देखिए, असहयोग आंदोलन ऑप्शन नंबर ए होगा 1920 में, ठीक है, 1920 में शुरू किया गया था और यह गांधी जी के नेतृत्व में चलाया गया पहला आंदोलन था। यह आंदोलन सितंबर 1920 से लेकर के फरवरी 1922 तक चलाया गया था, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से क्या सत्यमेव जयते वाक्यांश का स्रोत है? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में एज इट इज पूछा जा चुका है, ठीक है। तो इसमें पूछ रहा है कि जो सत्यमेव जयते जो वाक्यांश है वो कहाँ से लिया गया है, तो वो लिया गया है ऑप्शन नंबर डी, इसको आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। मुंडकोपनिषद यहाँ से लिया गया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर मुंडकोपनिषद ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि ग। आगे बढ़ते हैं, वेटिंग फॉर द महात्मा पुस्तक के लेखक, वेटिंग फॉर द महात्मा पुस्तक के लेखक कौन है, यहाँ पर आपको बताना है। तो यहाँ पर हो जाएगा option number D, R K Narayan के द्वारा लिखा गया है waiting for the Mahatma, waiting for the Mahatma. पूरे भारत के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पर मैदानी विस्तार पाया जाता है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी होगा चौवालीस प्रतिशत। पूरे भारत में लगभग चौवालीस प्रतिशत क्षेत्र पर मैदानी विस्तार पाया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। दूध का दही के रूप में जमने का कारण होता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इजी भी हो सकता है आपके लिए अगर आपको पता है तो। इसमें ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा लैक्टोबैसिलस। क्या होता है? लैक्टोबैसिलस। दूध का दही के रूप में जमने का जो कारण है वो लैक्टोबैसिलस है। आगे बढ़ते हैं। अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? अर्जुन पुरस्कार, इसकी जो शुरुआत है वो 1961 में की गई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हो जाएगा 1961। आगे बढ़ते हैं डियर स्टूडेंट, बुकर पुरस्कार इनमें से किस क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है? बुकर पुरस्कार तो ये है कथा लेखन के लिए दिया जाता है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा।
मई को विश्व भर में कौन सा दिवस, मई को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो यहाँ पर ये मतलब पूछ रहा है ना, यहाँ पर सेवन्थ होना चाहिए था, ये आगे होगा, ठीक है। सेवन मई को विश्व भर में कौन सा जो है कि सात मई को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है, ठीक है, समझ रहे हैं ना। सात मई, आगे सात होना चाहिए, ये नहीं लिखा पाया यहाँ पर। सात मई को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, विश्व एथलेटिक दिवस। क्या हो जाएगा? विश्व एथलेटिक दिवस। इस दिवस का उद्देश्य है युवाओं के बीच में खेलों का लोकप्रिय बनाने और खेलों के महत्व के बारे में लोगों को समझाना। Option number B. आज के लिए इतने जो है कि आपके लिए जीके के क्वेश्चन। देखिए एक चीज़ हम आपसे कहना चाहेंगे कि पिछले कुछ दिनों से, करीब एक सप्ताह से आ, मैं एक बुक पढ़ रहा हूँ, शायद आपने पढ़ा हो या नहीं पढ़ा हो। आ, इसका नाम है डार्क हार्स, ठीक है। आ, तो ये एक ऐसी बुक है, एक साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार से सम्मानित की गई बुक है। इसमें होता ये है ना कि एक स्टूडेंट ने ही इसको लिखा जब वो आईएएस की तैयारी करने गए थे दिल्ली में। तो यहाँ पर हमने इसको, इस पुस्तक को मैक्सिमम पढ़ लिया है करीब नब्बे परसेंट। लास्ट के कुछ दो चार दस पेज ही बाकी हैं, उसको भी पढ़ लेंगे। उसके बाद इसके ऊपर एक डिटेल में हम आपको वीडियो बनाएंगे। किताब हमको बहुत ही बेहतरीन लगी और जहाँ तक हम सोच पा रहे हैं इस बुक को हर उस युवा को पढ़ना चाहिए जो किसी न किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहा है। खास करके ये बुक तो आईएएस की जो तैयारी करते हैं बच्चे उनके लिए लिखा गया है और इसमें जितने भी फ्रेंड हैं शामिल किए गए हैं इसमें राइटर के द्वारा, सभी आईएएस की तैयारी करने वाले और कुछ कुछ उसमें से क्वालिफाई हो जाते हैं, कुछ डीएम बन जाते हैं, कुछ एसडीएम बन जाते हैं और कुछ सक्सेस नहीं हो पाते हैं। तो ज़िंदगी का जो एक विद्यार्थी का जो उतार चढ़ाव होता है, सारी बातें इसमें लिखी गई हैं और बहुत ही बेहतरीन किताब है। अगर आप इस किताब को मंगा लेते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ आपको, आ, उस लिंक पर क्लिक करके आप इस बुक को अभी ऑर्डर कर दीजिए। लॉकडाउन में आपके पास समय है तो होता ये है ना कि आप तैयारी करते करते कभी-कभी आपका मन पढ़ने को नहीं करता है। जब कुछ ना पढ़ने को मन करे तो इस प्रकार की अगर आप किताबें पढ़ेंगे तो एक तो आपकी जो फोकस है वो भी कंटिन्यू रहेगा और साथ ही साथ आप कुछ किताबी दुनिया से बाहर की दुनिया भी सीख पाएंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण बुक है। एक बार इसको अगर आप मंगा लेते हैं, ऑनलाइन कर लेते हैं, या अगर आप संभव हो तो शॉप से भी ले सकते हैं। और इसमें कहीं कोई प्रमोशन की बात नहीं है, मैं इसको खुद पढ़ रहा हूँ तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। आपको या इस बुक का एक एक लाइन बहुत ही रिलेटिव लगेगा, लगेगा कि हाँ यार ये तो मेरे साथ भी हुआ है। तो इसको आप ज़रूर ऑनलाइन करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में। और अगर आपने इस बुक को पढ़ा है तो ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।